नारियल मेवा पाग बनाने के लिए कढ़ाई में एक चम्मच घी को गरम होने के लिए रख देंगे उसके बाद हम लेंगे कुछ ड्राइफ रूट जिसमें 4-5 बदाम और काजू लिए हैं मैंने इसे एक एक करके गैस के धीमी आज में आधे से 1 मिनट तक हम इसे भून आप अपने पसंद के कोई भी ड्राइफ रूट इस पाग में एड़ कर सकते हैं साथ ही साथ इनकी क्वांटिटी को भी अपने टेस के अकॉर्डिंग कम या जादा रख सकते हैं बदाम और काजू को भूनने में बहुत समय नहीं लगता है जैसे ही बदाम भून जाएं तो इसे निकाल कर एक प्लेट में रख लेंगे उसके बाद हम काजू को भूनलेंगे क्योंकि घीगरम है तो धीमी आज में आदे से एक मिनट में ड्राइफ रूट फ्रूट्स फ्राई होकर रेड़ी हो जाते हैं तो काजू và बदाम को एक प्लेट में रख लेंगे उसके उसके बाद कदू कस किया हुआ सुखा नारियल लेंगे अगर आप इसे कप से कॉंटिटी मेजर करेंगे तो दो कप प्लस फॉर्थ कप इसकी कॉंटिटी होगी और ग्राम में देखेंगे तो यह 200 ग्राम है इसे भी हम गैस की धीमी आच में सिर्फ एक मिनट के लिए रोस्ट करेंगे यहां पर हमें नारियल का कलर नहीं चेंज करना है सर्फ हलका सा क्रिस्पी करना है और इसके कच्चे पन को खतम करना है तो नारियल अच्छे से भुन चुका है अब हम गैस को बंद करके इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे जिससे हमारा पाक का मिक्चर जल्दी से ठंडा हो जाए इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं अब हम सुगर सिरप यानि चाशनी बनाना शुरू करेंगे इसके लिए एक कप हम शुगर लेंगे और इसमें आधा कप पानी आट करेंगे इस पाक को बनाने के लिए हमें एक तार की चाशनी की जरुवत परती है तो गैस की मीडियम फ्लेम में चाशनी को तयार होने के लिए रख देते हैं जब तक हम दूसरी तयारी करेंगे तो जो ड्राइब फूर्स हमने फ्राई करके रखे थे उसे हम थोड़ा सा दरदरा पीस लेंगे अगर आप इसे मिकसर में पीसते हैं तो इसका बिलकुल पाउडर बन जाएगा और इस तरीके से दरदरा कूटने से इनका स्वात पाक में बहुत बढ़िया आता है तो हमारे ड्राइब फूर्स बढ़ियां से रेडी हो चुके इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसे साइड में रखते हैं अब हम दूसरी तयारी करते हैं अब पाक को जमाने के लिए हमें एक प्लेट थाली या ट्रे की ज़रुवत पड़ेगी तो इसके लिए मैंने इस तरीके से एक थाली लिये जिसे घी से हम ग्रीस कर लेंगे आप कोई भी प्लेट का यूज कर सकते हैं अगर आपके पाद बर्फी जमाने वाली प्लेट है तो आप उसका भी यूज कर सकते हैं इसे भी साइड में रखते हैं तब तक हमारे यहां पे चाशनी में उबाल भी आ चुका है जैसे ही चाशनी में उबाल आ जाए शक्कर पानी में अच्छे से घुल जाए तो आप एक छोटा चमच इलाईची पाउडर एड़ कर दें इससे चाशनी में कलर और खुश्बू बहुती बढ़ी आड़ हो जाएगी अब हम इसकी consistency को check कर लेते हैं कि इसमें एक तार बन रहा है की नहीं इसे चेक करने के लिए एक से दो drop आप किसी plate में निकाल लें एक दो second के लिए से ठंडा होने दें उसके बाद अंगुटे और उंगली के बीच इस तरीके से check कर लें तो आप देख पारोंगे एक लंबा त वार इसमें बन रहा है इसी कंसेस्टेंसिती कि हमें चाशनी चाहिए तो गैस की आज को ढीओ कंगर धीमा कर देंगे और हमारे फ्राइब की हुए नारिय के मिलगाई Clark अपूरा अखुर और चाशनी भी अभी हमी कढ़ाई में दिख रही है तो जब तक ये दोनों चीज़ें आपस में मिक्स ना हो जाएं नारियल चाशनी को अच्छे से सोख न ले तब तक इसे मिक्स करना है तो अब ये कढ़ाई को अच्छे से छोड़ चुका है इसमें चाशनी भी नहीं दिख रह जब आप नारियल को चाशनी में मिक्स करते हैं और इसे प्लेट में ट्रांसफर करने तक कि प्रोसेस में आपको थोड़ी सी स्पीड रखनी होती है नहीं तो जल्दी से चाशनी जम जाती है जैसे ही हलका सा ठंडा हो जाए इसे बहुत जादा ठंडा नहीं करना है जब यह हल सब्सक्राइब वीडियो को लाईक शेर और चैनल को सबस्क्राइब.